जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? Divya's Kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज है नवरात्र का सातवां दिन, यानी कि सप्तमी, और सप्तमी के दिन माता कालरात्रि की पूजा की जाती है, है ना दोस्तों। वैसे तो बंगाल में दुर्गा पूजा बड़ी धूमधाम से होती है, लेकिन हमारे आसाम में भी ना दोस्तों दुर्गा पूजा बहुत ही बड़ी धूमधाम से होती है और हर जगह पे पंडाल लगाए होते हैं। हर छोटी-छोटी जगह पे बड़े-बड़े पंडाल लगाए जाते हैं और खूब सारा प्रसाद मिष्टान्न आदि दिया जाता है और पूजा होती है। बहुत ही आनंद आता है दोस्तों। दुर्गा पूजा में ना आसाम की बहुत याद आती है। सभी अपने वहीं पे है ना, तो याद तो आएगी ही। कोई बात नहीं, याद को थोड़ी देर के लिए परे रखते हैं और आ जाते हैं आज की पूजा में। और आज की पूजा है कालरात्रि की और मैंने बिल्कुल सरल तरीके से पूजा किया है। सप्तमी के दिन माता ने राक्षस शुंभ और निशुंभ को विनाश करने के लिए इस धरती पे कालरात्रि का रूप धारण किया था और इस संसार को राक्षस से मुक्त किया था। माता का स्वरूप भी बड़ा ही निराला है, है ना दोस्तों। माता का एक रूप दुर्गा है तो वहीं ज़रूरत पड़ने पर माँ काली भी बन जाती है। और मैंने ना आज सुबह सुबह स्नान करके माता की मंदिर को साफ सफाई कर लिया है और अब कर रही हूँ पूजा की तैयारियाँ। दोस्तों कितनी जल्दी समय पार हो जाता है ना, हमें बिल्कुल पता ही नहीं चलता है। आज सातवां दिन भी हो गया है और रोज़ पूजा करते करते ना माता से एक अलग ही लगाव हो जाता है, जैसे कि माँ और बेटी का अटूट रिश्ता। दोस्तों बातों ही बातों में मैंने अपनी पूजा भी कर ली है। ये देखिए आरती हो रही है और दोस्तों आप लोगों का भी पूजा चल रहा होगा। दुर्गा माँ हम सब की मनोकामनाएं पूरी करें। इसी के साथ आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे। तब तक के लिए जय गोवा, जय आई असम।